हेलो नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। तो साथियों, जैसा कि मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था कि Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण के अंदर 2022-23 के लिए जो मोड टारगेट है उसे ऑफलाइन मोड पर जो है जारी कर दी गई है और उसी को लेकर दोस्तों अब ऑनलाइन जो है Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण के ऑफिशियल पोर्टल पर जो मोड टारगेट है उसे सभी राज्यों के लिए यहाँ पर जो है जारी कर दी गई है। अब दोस्तों इसे पब्लिक कर दी गई है, सभी लोग जो है अपने मोबाइल से ही अपने राज्य के अंतर्गत पास जो है बनाए जाएंगे उस संख्या को यहां से आसानी से चेक कर सकेंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा डिटेल बताऊंगा और हर राज्य की जो मोड टारगेट है उसकी संख्या को भी बताऊंगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए साथियों वीडियो को शुरू करते हैं और उससे पहले आप सभी से अनुरोध करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियोज़ हम कभी भी अपलोड कर सके तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। ये साथियों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो आपको Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगा या फिर आप गूगल या फिर क्रोम के माध्यम से इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूं। सिंपली यहां पर बहुत सारे जो ऑप्शंस है वो आपको दिखाई देते हैं। आपको सिंपली यहां पर जो आवास सॉफ्ट का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे जिसमें data entry, report, FTO tracking, e payment और परफॉर्मेंस इंडेक्स का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इसमें से दोस्तों आपको रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। रिपोर्ट के ऑप्शन पर जैसे ही साथियों हम लोग क्लिक करेंगे तो हमें जो है यहाँ पर फिजिकल प्रोग्रेस रिपोर्ट के अंतर्गत एक ऑप्शन दिखाई देगी तीसरे नंबर पर, गैप बिटवीन स्टेजेस एक target to account verification. Simply साथियों हमें इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर हम लोग क्लिक करेंगे साथियों तो हमारे सामने जो मॉड टारगेट की डिटेल है वो कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी सभी राज्यों के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल जो अभी मॉड टारगेट है वो कौन कौन से राज्यों के लिए फिक्स की गई है, कौन कौन से राज्यों में जो है मॉड टारगेट फिक्स की गई है, मैं एक लाइन से आपको बता देता हूं। अरुणाचल प्रदेश में अभी तक मॉड टारगेट को फिक्स नहीं की गई है। अभी आकलन किया जा रहा है कि कितने आवास जो है बनाए जाएंगे, उसके आधार पर राज्य सरकार जो है केंद्र सरकार को रिपोर्ट भेजेगी और उसी के आधार पर पोर्टल पर ऐड किया जाएगा कि 2022-23 के अंतर्गत कितने आवास बनाए जाएंगे। दूसरे नंबर पर असम में भी अभी मॉड टारगेट का जो नंबर्स है उसे ऐड नहीं की गई है, यानी कि अभी निर्धारित नहीं की गई है। काम जारी है लेकिन जल्द ही आ, काम जारी है लेकिन अभी तक ऐड नहीं की गई है। जल्द ही इन राज्यों में भी मॉड टारगेट को जारी किया जाएगा। बिहार में भी अभी तक नहीं निर्धारित की गई है। छत्तीसगढ़ में दोस्तों आप देख सकते हैं उन्यासी हज़ार आवास जो है बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, इसे जो है पब्लिश भी कर दी गई है। गोवा में भी नहीं की गई है, गुजरात में भी अभी तक ऐड नहीं हुई है, हरियाणा में भी दोस्तों आप देख सकते हैं नहीं की गई है, हिमाचल प्रदेश में भी नहीं, जम्मू कश्मीर में भी नहीं, झारखंड में भी नहीं, केरला में भी नहीं, मध्य प्रदेश पर भी नहीं की गई है, महाराष्ट्र में भी नहीं है, मणिपुर में भी अभी तक ऐड नहीं हुआ है, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, ओडिशा, पंजाब, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, त्रिपुरा, तक में जो है अभी तक ऐड नहीं की गई है। लेकिन दोस्तों इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश में दोस्तों आठ लाख बासठ हज़ार सात सौ सड़सठ आवास जो है 2022 से इसके अंतर्गत बनाने का लक्ष्य निर्धारित हो चुका है और उसे जो है अब ऑफिशियल पोर्टल पर भी जारी कर दिया गया है। उसके ठीक नीचे दोस्तों आप देख सकते हैं कि, कि देख सकते हैं कि उत्तराखंड के अंदर भी अट्ठारह हज़ार छः सौ दो आवास बनाने का अभी तक जो है लक्ष्य रखा गया है। इसे बाद में और भी अपडेट किया जाएगा और भी संख्या को बढ़ाया जाएगा। अब ठीक उसके नीचे आप देख सकते हैं कि वेस्ट बंगाल के अंतर्गत कितने सबसे ज़्यादा आवास जो है बनाने का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया है, जिसमें दोस्तों आप देख सकते हैं कि ग्यारह छत्तीस हज़ार चार सौ अट्ठासी आवास बनाने का लक्ष्य रखा गया है। अभी तक जितने भी यहाँ पर जो अपडेट आए हैं उसके आधार पर सबसे ज़्यादा जो आवास है वो वेस्ट बंगाल के अंतर्गत जो है बनाने का लक्ष्य अभी तक निर्धारित की गई है। जल्द भी इसे भी अपडेट किया जाएगा और भी संख्याओं को बढ़ाया जा सकता है। उसके ठीक नीचे दोस्तों आप देख सकते हैं कि अंडमान निकोबार के अंतर्गत दो सौ चौरानवे आवास बनाने का लक्ष्य अभी तक अपडेट किया गया है। उसके नीचे दोस्तों दादरा एंड नगर हवेली के अंतर्गत नहीं हुई है, दमन एंड द्वीप में भी नहीं हुई है, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तेलंगाना और लद्दाख तक में अभी तक अपडेट नहीं की गई है। तो साथियों जैसा कि मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था कि ऑफलाइन मोड में जो लक्ष्य है मोड टारगेट उसको निर्धारित कर ली गई थी, लेकिन जो ऑनलाइन नहीं की गई थी। इसी के क्रम में दोस्तों कल के डेट में ये अपडेट की गई है, जिसमें बहुत सारे जो आवास बनाने का लक्ष्य रखा गया है। तो इसी के साथ दोस्तों जल्द ही सभी राज्यों के लिए जो मोड टारगेट है वो भी ऑफिशियली पब्लिश की जाएगी और सभी राज्यों के आप मोड टारगेट को अपने मोबाइल के अंदर आसानी से देख सकेंगे। अभी तक जो टोटल मोड टारगेट है वो बीस लाख संतानवे हज़ार एक सौ इक्यावन रखे गए हैं। इसी के आधार पर दोस्तों जितने भी भारत भारत के अंतर्गत सभी राज्यों में आवास बनाए जाएंगे। तो साथियों अगर आप लोग को जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के और भी वीडियोस लाके मैं आप लोग को अपडेट करूंगा और बताऊंगा कि कौन-कौन से राज्य में कितने आवास बनाए जाएंगे। ये तो बात हुई कि आप जो है किस तरीके से पता लगा सकते हैं कि अपने राज्यों के अंदर जो है कितने लाभार्थियों का आवास बनाने के लिए यहाँ पर जो है मॉड टारगेट को फिक्स की गई है। लेकिन दोस्तों अब बात करेंगे कि आप अपने ग्राम पंचायत की जो नंबर्स है उसे कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके ग्राम पंचायत के अंतर्गत कितने आवास बनाने का लक्ष्य यहाँ पर रखा गया है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है मैं आप लोगों को सिंपली बता देता हूं। यहाँ पर आपको ऊपर आ जाना है। सबसे ऊपर में तो दोस्तों 2022-23 ही सिलेक्टेड रहना है। नीचे दोस्तों आपको Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण ही सिलेक्टेड रहने देना है। उसके नीचे दोस्तों आपको क्या करना है, अपना जो भी स्टेट होगा उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग यहाँ से अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। आपको भी अपना स्टेट को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट को जैसे ही दोस्तों आप सिलेक्ट करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ से क्या करना है, आपको अपना जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर से अपना जो भी ब्लॉक है उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक के जैसे ही सिलेक्ट करेंगे दोस्तों तो उसके नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर कैप्चा को एंटर करने के लिए कहा जाएगा।
तो सिंपली हम जो है यहाँ पर कैप्चा को फिलअप कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों प्लस करने के लिए कहा गया, तो हम लोग यहाँ पर प्लस करके आंसर सिंपली कर देते हैं और यहाँ पर जो सबमिट बटन है इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों इस पर हम लोग क्लिक करते हैं तो हमारे सामने जो डिटेल्स है वो कुछ कुछ इस प्रकार से नीचे आ चुका है। तो दोस्तों अभी जो है कल ही के डेट में दोस्तों ये जो अपडेट है वो किए गए हैं। इसी के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं कि पंचायत वाइज अभी जो मोड टारगेट है उसे अपडेट नहीं की गई है। एक से दो दिनों के अंदर दोस्तों आप पंचायत वाइज भी जो मॉड टारगेट है यानी कि कितना लक्ष्य रखा गया है इस एक एक पंचायत के अंतर्गत कितने आवास बनाने का, उसे आप अपने मोबाइल से ही चेक कर सकेंगे। तो दोस्तों ये थी प्रोसेस pm awas yojana ग्रामीण के अंतर्गत जो मॉड टारगेट जारी की गई है। सबसे पहले तो किस तरीके से आप अपने राज्यों की सूची को निकाल सकते हैं कि कितने लाभार्थियों को घर, कितने लाभार्थियों को आवास दिया जाएगा दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत, और उसके बाद दोस्तों अपने ग्राम पंचायत की डिटेल्स भी निकाल सकते हैं। तो साथियों अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।